असलाम अलेक्ट दोस्तों मैं हूँ नदीम रॉबिन और आप देखने हैं मारा यूटीब चैनल फरावर टेक तो दोस्तों आज हम आपको सिखाएंगे के कोई साभी कंप्रेसर हो चाहे वह फ्रिज का कंप्रेसर है यहां फिर वह एर कंडिशनर का कंप्रेसर है तो अगर वह स के दो का कि क्वक्रेसर हो कि जिस पर कमन रानिंग स्टार्टिंग ना लिखा है तो कैसे कंबने तो कौम प्रेसर करने आपंटाएंगे कि जो इंटरनली है तो यह देखें कम्परेसर के अंदर कुछ प्रकिता miss हुती है देखें यह कौईल यह कौईलाइज तो असके लिए आल ररी एंडियो बनाई हुई है वो वीडियो आप पहले देख से अब आपको बताते हैं कि यह क्वाइल्स इंटर्नली रणिंग स्टार्टिंग की सुरत में लगी होती हैं लेकिन यह रणिंग स्टार्टिंग कामन कैसे होती है वह आपको बताते हैं तो आप दोस्तों जैसे कि मैं आपको क्वाइल्स दिखाई कि इसमें दो क्वाइल्स होती यह एक रनिंग और एक स्टार्टिंग मतलब कि देखें अगर देखा जाये तो इंटर नेरी कुछ ऐसा होता है यह फ्ट्मॉरह होता है और यह देखें यह दूसरी कि व्ट्मैण हो जाएगी आप इसमें हमें यह वी पता नहीं कि कि running कौर्ण ख необходимо सही है और यह जो तीसा पॉइंट हो कहां से आता है जब करिके यहां पे 4 cheese देखें यहां पे एक point दूसर pleasant था चो ठाब तो यह टीसा point का से आते हैं तो तीसर.इसा होता है कि यह जो इसका इनकी do वा क्रिशा है को आपस में joint बना दिये जाता है अब देखें यह joint हो गया तो क्या हुआ कि हमारे पास तीन point हो गए तो जो हमने मालूम करना है तीन point CRS ठीक है तो CRS का मतलब है जैसे कि यहां पर मैंने लिखें CRS तो C common running starting तो अब अगर हम हम यहां पे CRS डिरेक्क लिख दें, तो हमें तो पते नहीं है कि CRS कौन कौन से, इसके लिए, हम यहां पे फर्जी नाम लेंगे, मतलब कि हम अपने पास से कहीं पर भी X, वाई और जैड लिख देगे ताके हम इनको मालूम कर सकें यहां पर सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले इनके पेर्ज बनाएंगे तो पेर कैसे बनाएंगे देखें यहां पर एक्स वाई हमारे पर तीन पेर बनेंगे गया हम इन तीनों को मुटिप्लै करें तो एक पेर पेर बने के लिए जो चीज या जो तरीके कार किया जाता है वो इनकी रिजिस्टन्स को मालूम किया जाता है तो रिजिस्टन्स को हम पहचानते हैं और किलो ओम्स के जरीए हम इसको पहचानते हैं जब इनकी रिजिस्टन्स को मालूम करेंगे तो देखें मैं आपको बताता ह तो क्या होगा कि हमने पेर बना लिए तीन पेर बन गे अब यहां पर जब हम एक्स और वाई देखें दो पॉइंट हैं तो जब हम इन दोनों को इनकी दोनों की रिजिस्टन्स को मालूम करेंगे तो क्या होगा यह यह वाले क्वाइल की रिजिस्टन्स और प्लस यह वाले क् तो वो हमें value देगा इसके जब ये दोनों की coil की resistance आ जाएगी इसका मतलब ये हुआ कि ये जो resistance है ये इस coil की और इस coil की resistance है तो इसके sum नेवारा जो point होगा वो common होगा क्यूंकि वो इन दोनों coils को जोड़ के फिर common point बनाया गया है और दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको यहां तक समझ आगी होगी तो अब यहां से आपने वीडियो को बिल्कुल skip नहीं करना क्यूंकि अगर आप skip करेंगे तो आपको फिर बिल्कुल भी समझ नहीं आएगी हुआ क्या है तो आप जब आपको आपने x और y पे value चेक तो हमारे पास चूंके तीनी टर्मिनल हैं तो इसका मतलब है जब x और y दो टर्मिनल पे आप चेक कर रहे हैं और सबसे high value है तो z जो है वो हमारा common होगा मतलब के z जो हमारा common हो गया अब यहां पे फिर से एक मसला है मसला यह है कि जो y और z है y और z के इसका हमें पता नहीं कि इसमें जो है वो running winding install है यह starting winding इसमें install है x और z में install है तो इसलिए आप इस चीज़ को दुबारा से प्रूफ करने के लिए यह निकालने के लिए हमें फिर से एक फर्जी नाम लेना पड़ेंगे तो अब दोस्तों यहां पे हम फर्ज कर लेते हैं कि जो y और z है यह हमारे medium या दर्मियानी दर्मियानी resistance बनेगी मैंने के medium तो हम यहां पे medium लिख लेते हैं तो जब medium वैल्यू आ गई तो इसका मतलब है कि जो x और z है यह हमारा running point होगा तो running पे सबसे ज्यादा कम resistance होती है low resistance होती है इसका मतलब यह हुआ कि जो जो फर्ज हमने किया है तो y जो है इस वक्त यहां पे हमारा starting point है और जो x है वो हमारे पास इसका running point है तो अब यहां actually होता क्या है कि जो हमेशा यह याद रखें जो start और run होता है इसके दर्मियान हमेशा high resistance बनती है इसमें हमेशा high resistance बनेगी और जो होता है जी देखें start और common इसमें हमेशा medium value बनती है और जो run और common होता है इसमें सबसे कम resistance होती है तो यह formula हमेशा याद रखें और दोस्तों अमीद करता हूं कि आपको theory जो है वो समझागी होगी अब हम आपको practical करके दिखाएंगे लेकिन देखें practically भी हमने आपके लिए यह system त्यार किया है तो अब आप यहां पे देखें हम cards दो तीन तो तीनों टर्मीनल्स पे हम कहीं पर भी जो हमने formula Yes किया था उसको हम इसको हम इसको कर लेंगे तो यह करें देखें यहां पर लिखजयते हैं एक्स यहां पर लिक Дेते आभाई और यहμεरे पास जहां पर जगगा खम ती इसलिए हम इसको हम पर लिखेंगे तो यह टर्मिनल जो इस तरफ किया यह यहां पर लिख दिया ठीक है अब यहां पर देखें एक्स वाई जैड है अब पियर्ज भी हमारे पास रेडी हमने करके लिख दिये अब इसकी रिजिस्टन्स को हम मालूम करेंगे तो देखें मीटर को ओम्स किलो ओम्स पर सेट कर दें क्योंकि हमारा आटो डेटर डेटक्टिक मीटर है तो जो हम हम इस्तामाल करेंगे तो वह आटोमेटिकली इसको डिटेक कर लेगा अब किसी भी दो पॉइंट की वैल्यू को टेस्ट करेंगे तो देखें यहां पर कितनी वैल्यू आई है यह है जी 2.8 तो इसका मतलब यह हुआ कि 2.8 जो है वो हमारे कौन-कौन से पॉइंट पे X और Y पे है तो इसका मतलब यह है कि X और Y पे हम लिख देंगे 2.8 तो यह 2.8 वैल्यू यहां पे आगी अब इसके बाद कोई से दो तो यह देखें यह बन रही है जी 3.9 तो कौन-कौन से पॉइंट पर बन रही है यह और Z पर मतलब कि Y और Z जो है वो हमारा 3.9 बन रहा है 6.6.5 ओम्स मतलब कि यह सबसे ज्यादा इस पर बन रही है 6.5 तो यह ओम्स में आ रही है देखें ओम निशान लिखा देंगे तो ओम्स है यह भी ओम्स है तो यह वैल्यू इसकी बन रही है अब यहां पे हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी कौन है कौन सा स्टार्ट है और कौन सा रानिंग है तो देखें जो फार्मूला मैंने आपको बताया था कि जब सबसे ज्यादा वैल्यू जिस पॉइंट पे बनेंगी देखें यहां पे X और Z पे सबसे ज्यादा रिजिस्टन्स वैल्यू बन रही है मतलब कि X एक्स एक्स बन गया जी ठीक है जो हम आप फार्मूला पर बताए उसके मताबिक और अभी प्रैक्टिकली भी तो यह हमारा कामन पॉइंट बन गया अब यहां पे हमें नहीं पता कि यहां पे जो है एक्स और Z में जो है वो कामन और सॉरी रनिंग कॉन सा और स्टार्टिंग कॉन से तो य और जड जो है वो देखें य और जड यह 3.99 के मिडियम वैल्यू आ रही है तो यह है और यह मिडियम है मिडियम मतलब के य यह हमारा पॉइंट और कामन है और यह जड़ है मतलब यह कि यह यहां पे जो 3.9 है यह हमारा बन जागा स्टार्टिंग यह हमारा एस बन जाग लेकिन अगर वैल्यू को भी देखा जाए तो सबसे कम रिजिस्टेंस एक्स और वाई पर बन रही है मतलब कि एक्स और वाई तो यह मारा रणिंग मैंने बताया था वो अगर आप सिर्फ याद कर ले तो मेरे खाल में यह जितनी भी मैंने आपको डिमर्स्टेशन दिया है इसकी आपको जुरूत कभी जिन्दगी में नहीं पड़ेगी और आप जो है आसा होता है कि जिसमें दो वैंडिंग्स होती है रनिंग तो स्टार्टि तो वो जो वैंडिंग है वो अलग हो जाती है उस पे फिर लोड नहीं रहता है तो सारा लोड जो है वो रनिंग वैंडिंग पे चला जाता है और रनिंग वैंडिंग जो है वो रूटर को और मोटर को घुमा रही होती है यानि कि उसमें जो जितना भी काम होता है फिर रनि आपके लेया